पुत्तरी कश्मीर के बांदी पुरा जिले से एक ड्रक ड्राइवर के मोध की खबर सामनी आई है जिए हाँ आपको बता दें कि ड्राइवर की मोध का का parallel Heart Attack बताए जा रहा है और ड्राइवर पंजाब का रहने वाला बताए जा रहा है सूत्रों के मुताबिक एक ट्रक चालक की पहचान लगभग 50 वर्षिय पंजाब निवासी अशोक कुमार के रूप में हुई है जिसे सुंबल के सिलावत शेत्र में फूड कॉर्परेशन इंडिया स्टोर पर अचानक सीने में दर्ध हुआ जिसके तुरंत बाद उसे नजदी सुंबल ने जाए गया इसे लेकर मामला भी दर्ध कर लिया गया है और आगे की जाच शुरू कर दी गई है आपको फिर से बता दें कि उत्तरी कश्मीर के बांदी पूरा जिले के सुंबल इलाके में सुभे एक ट्रक ड्राइवर की मोत की खबर सामने आई है बता दें कि ट ट्रक ड्राइवर की मोत की खबर सामने आई है जी हां आपको बता दें कि ट्राइवर की मोत का कारण हार्ट टैक बताय जा रहा है और ड्राइवर पंजाब का रहने वाला बताय जा रहा है सुत्रों के मताबिक एक ट्रक चालक की पहचान लगभग 50 वर्षिय पंजाब जाये गया जहां डोक्टरों ने उसे मृत घोशित कर दिया इस बारे में फुलिस अधिकारी ने ज्यादा जानकारी देते भी बताया कि शव को चिकित सा उपचारिकताओं के लिए सियच्सी अस्पताल सुंबल ले जाये गया इसे लेकर मामला भी दर्च कर लिया गया है और आगे की जाच शुरू कर दी गई है आपको फिर से बता दें कि उत्तरी कश्मीर के बांदी पूरा जिले के सुंबल इलाके में सुभे एक ट्रक ड्राइवर की मोत की खबर सामने है उत्तरी कश्मीर के बांदीपूरा जिले से एक ड्रक ड्राइवर की मोत की खबर सामने आई है Șihan आपको बता दिए कि ड्राइवर की मोत का का बताए जा रहा है और ड्रैवर पंजाब का रहने वाला बताए जा रहा है सूत्रों के मुताबिक एक ट्रक चालक की पहचान लगभग 50 वर्षिय पंजाब निवासी अशोक कुमार के रूप में हुई है जिसे सुंबल के सिलावत शेत्र में फूड कॉर्परेशन इंडिया स् पर अचानक सीने में दर्ध हुआ जिसके तुरंत बाद उसे नजदी की अस्पताल ले जाए गया जहां डोक्टरों ने उसे मृत घोशित कर दिया इस बारे में पुलिस अधिकारी ने ज्यादा जानकारी देते भी बताया कि शव को चिकित सा उपचारिक ताओं के लिए सियच सी अस्पताल सुंबल ले जाए गया इसे लेकर मामला भी दर्ध कर लिया गया है और आगे की जाच शुरू कर दी गई है आपको फिर से बता दें कि उत्तरी कश्मीर के बांदी पूरा जिले के सुंबल इलाके में सुभे एक ट्रक ड्राइवर की मोत की खबर सामने आ हाहे